नमस्कार, मैं हूं रजत और अब आपको बताते हैं बिहार की Jale vishansabha seat का नतीजा। इस सीट पर चुनाव लड़ रहे थे Mashkoor Usmani. मशकूर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्र संघ के अध्यक्ष रह चुके हैं। जिन्ना की तस्वीर लगाने हटाने के विवाद के चलते उस समय ज्यादा चर्चा में आए थे। बिहार विधानसभा में टिकट मिला कांग्रेस की ओर से, लेकिन भाजपा के जीवेश कुमार से मशकूर को हार का सामना करना पड़ा। आगे बढ़ने से पहले जान लेते हैं इस सीट की स्टैट्स। सीट का नाम है Jale, जिला Darbhanga है। जीवेश कुमार यहां से जीते हैं, उनकी पार्टी है बीजेपी, उन्हें वोट मिले सत्तासी हजार तीन सौ इक्कीस। जीत का अंतर रहा इक्कीस हजार नौ सौ छब्बीस वोट का। हारे कौन? मशकूर अहमद उस्मानी, पार्टी कांग्रेस है, वोट मिले पैंसठ हजार तीन सौ पिचानवे। पिछले चुनाव के नतीजे भी आपको बता देते हैं। 2015 में बीजेपी के जीवेश कुमार को बासठ हजार उनसठ वोट मिले थे और जदयू के ऋषि मिश्रा को सत्तावन हजार चार सौ उनतालीस वोट मिले थे। जीत का अंतर था चार हजार छह सौ बीस, यानी छियालीस सौ बीस वोट का जीत का अंतर था। जीते कौन थे? जीवेश कुमार। 2010 में बीजेपी के विजय कुमार मिश्रा को बयालीस हजार पांच सौ नब्बे वोट मिले थे। राजद के रामनिवास प्रसाद को पच्चीस हजार छह सौ अड़तालीस वोट मिले थे। जीत का अंतर था सोलह हजार नौ सौ बयालीस वोट। मतलब ये कि पिछले दोनों जो चुनाव थे वो भाजपा नहीं जीते हैं। इस सीट को जाति समीकरण के अनुसार देखें तो मुस्लिम, यादव, भूमिहार, ब्राह्मण, रविदास और पासवान प्रमुख भूमिका में है इस इलाके में, लेकिन इनका प्रभुत्व है इस इलाके में, मतलब ये फेरबदल कर सकते हैं जो भी जिसे चुनना हो, समर्थन देना हो। तो कांग्रेस की तरफ से उम्मीदवार मशकूर अली उस्मानी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के छात्र संघ के अध्यक्ष रह चुके हैं और छात्र संघ कार्यालय में जिन्ना की तस्वीर, जो पाकिस्तान के फाउंडर हैं मोहम्मद अली जिन्ना, उनकी तस्वीर लगाने को लेकर काफी विरोध झेल चुके हैं। चुनावी सभा में लोग जानते हैं कब किसको गिराना है, जो एक भाषण वायरल हुआ था स्टेज गिरने के वक्त, उस वायरल भाषण को जो दे रहे थे, जो बोल रहे थे उस वक्त, वो मशकूर अली उस्मानी ही थे। इसके अलावा ललित नारायण मिश्रा, जिन्होंने Darbhanga की लोकसभा सीट का प्रतिनिधित्व किया था और बिहार के कद्दावर नेताओं में से एक थे, उनके पोते ऋषि मिश्रा ने खुद उन्हें टिकट न देकर मशकूर अली उस्मानी को टिकट देने पर कांग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन झा का विरोध भी किया था। तो Jale vishansabha seat पर Mashkoor usmani हारे हैं, जीत हुई है जीवेश शर्मा की। इसके अलावा और भी बिहार की जो इस तरह की महत्वपूर्ण सीटें हैं या जो चर्चा में रही हैं सीटें, सबकी जानकारी The Lallantop आप तक पहुंचाता रहेगा। आप देखते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।
आपको सेहतमंद बनाने, हेल्थ की दुनिया के सब हाल बताने, आपको आपकी बॉडी के और करीब लाने, एक्सपर्ट्स के जरिए आपकी अवेयरनेस चमकाने, तंदुरुस्त रहना होगा नई लत। देखिए The Lallantop पर सेहत, सोमवार से शुक्रवार दोपहर एक बजे।